Ayushman card के जितने भी लाभार्थी हैं, अगर वो अप्लाई कर चुके हैं लेकिन अभी तक उनको जो कार्ड है Ayushman card वो नहीं प्राप्त हुआ है, तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि ऑनलाइन तरीके से भी आप अपना जो कार्ड है वो डाउनलोड करके निकलवा सकते हैं किसी भी ऑनलाइन दुकान पे जा करके, और आप अपनी कार्य करवा सकते हैं। और यदि आपकी Ayushman card अप्लाई कर चुके हैं लेकिन किसी डॉक्यूमेंट्स की वजह से या फिर कोई यहाँ पे आपने कॉलम छोड़ दिया है या कोई प्रोसीजर आप नहीं किए हैं इस वजह से पेंडिंग है, तो वो भी वहाँ पे शो होगा, जो कि आप अपने स्वयं के मोबाइल से भी वो चीज़ कंप्लीट कर सकते हैं ताकि आपकी Ayushman card यहाँ पे सक्सेसफुली सबमिट हो जाए और आपको जो है कि यहाँ पे अप्रूव्ड हो जाए आपका Ayushman card और उसके बाद आपका Ayushman card डाउनलोड होने लगेगा। तो सबसे पहले आपको ऑनलाइन यहाँ पे चेक करने के लिए प्ले स्टोर पे आना है। यहाँ पे आपको आयुष्मान एक ऐप होता है जो कि आपको डाउनलोड करनी होगी, इसी के माध्यम से जो कि हमारे मोबाइल में डाउनलोड है अभी। इसको आप यहाँ से ओपन करेंगे। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आपको जो है कि लॉगिन का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉगिन का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या है कि लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन शो होगा, एक बेनिफिशरी और दूसरा ऑपरेटर। तो ऑपरेटर उस लाभार्थी के लिए है या कह सकते हैं कि उस व्यक्ति के लिए है जो यहाँ पे सीएससी सेंटर या यहाँ पे जन सेवा केंद्र वगैरह चलाते हैं, उनकी शॉप है ऑनलाइन की, तो वो यहाँ पे एज ए ऑपरेटर के तौर पे यहाँ पे लॉगिन करेंगे क्योंकि उनके पास एक आईडी होती है, सीएससी आईडी। लेकिन अगर आप नॉर्मल एक व्यक्ति हैं, अपनी स्वयं की आप यहाँ पे अप्लाई किए हैं और उसकी डिटेल्स जानना चाहते हैं, तो आप जो है कि एज ए बेनिफिशरी यानी लाभार्थी के रूप में यहाँ पे चेक करेंगे। तो यहाँ पे बेनिफिशरी में हम क्लिक कर दी हैं और उसके बाद सिंपली आपको करना क्या है कि अपना मोबाइल नंबर दर्ज करना है और मोबाइल नंबर दर्ज करने के बाद यहाँ पे एक आपको ओटीपी नीचे आएगी, ओटीपी सबमिट करना है। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपको आगे की प्रोसेस हम बताते हैं। सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाई कर लेनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर पे आपकी जो ओटीपी है वो सेंड हो चुकी है और यहाँ पे जो है कि वही मोबाइल नंबर यहाँ पे रजिस्टर्ड यहाँ पे करना है जो आपके मोबाइल में वो नंबर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा कि OTP has been send to your registered mobile number और लास्ट के चार अंक आपके शो हो रहे होंगे। तो यहाँ पे जो आपका सिम आपके मोबाइल में है वही नंबर यहाँ पे आप दर्ज करेंगे और यहाँ पे जो ओटीपी आपको मिला है छः अंक का, वो ओटीपी यहाँ पे दर्ज करेंगे और नीचे जो कैप्चा है वो कैप्चा एंटर करेंगे। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे।
जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सर्च फॉर बेनिफिशरी का लिस्ट आपको ओपन होगा। तो यहाँ पे करना क्या है कि आपको सबसे पहले अपना स्टेट चॉइस कर लेनी है, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे सबसे हम नीचे आएंगे और यहाँ पे उत्तर प्रदेश यहाँ पे हम सर्च करेंगे और उसके बाद यहाँ पे स्कीम, तो स्कीम यहाँ पे दो है, यानी दीनदयाल उपाध्याय और पीएम जय। लेकिन हमको पीएम जय, पीएम आरोग्य वाला यहाँ पे डाउनलोड करना है Ayushman card. तो यहाँ पे पीएम जय के अंतर्गत हमको जाना है और उसके बाद यहाँ पे सर्च बाई, यानी आप किसके द्वारा फाइंड करना चाहते हैं, फैमिली आईडी के द्वारा, आधार कार्ड के द्वारा, नाम के द्वारा या लोकेशन आपका रूरल है, शहरी है या पीएमजे आईडी जो होती है उसके द्वारा। तो यहाँ पे सिंपली हम आधार कार्ड के द्वारा हम जाना चाहेंगे क्योंकि आपको तो अभी प्रोवाइड नहीं हुई है, नहीं तो अगर फैमिली आईडी आपको मिल गई है तो आप फैमिली आईडी से भी जा सकते हैं या फिर नेम से भी आप जा सकते हैं। लेकिन नेम में खोजने में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है क्योंकि बहुत सारे लाभार्थी की जो नाम है वो सेम होती है यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम आधार कार्ड ही बेस्ट ऑप्शन है यहाँ पे फाइंड करने के लिए। तो आधार कार्ड, उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आप अपना चॉइस करेंगे, डिस्ट्रिक्ट चॉइस करेंगे। उसके बाद जो है कि नीचे यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड टाइप करना है कि आपका आधार नंबर जो है वो यहाँ पे टाइप करेंगे और उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरी जो लिस्ट है आपकी वो ओपन हो जाएगी। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी जो लिस्ट है, जितने भी आपके फैमिली मेंबर हैं, सिर्फ आपके आधार कार्ड यहाँ पे एंटर करने से ही जितने लोगों ने अप्लाई किया था उनका यहाँ पे जो Ayushman card है वो यहाँ पे शो होने लगेगा। आपकी जो एड्रेस है वो फुल एड्रेस आपको यहाँ पे दिखने लगेगी, फैमिली आईडी भी दिखने लगेगी। और उसके बाद जितने भी मेंबर हैं उनके लिए आपने अप्लाई किया है तो उनकी भी यहाँ पे शो होगी और उनमें कौन सी प्रॉब्लम है, क्या पेंडिंग है वो भी यहाँ पे शो होगी। जैसे कुछ यहाँ पे मेंबर्स की तो बन चुकी है, Ayushman card अप्रूव्ड हो चुका है और यहाँ पे बगल में आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन भी आ रहा है। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे तो आपकी जो जो कार्ड है वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा और उसके बाद जो है कि आप अपनी प्रिंट आउट इसकी निकलवा सकते हैं और अपना जो कार्य है वो कर सकते हैं। लेकिन जो व्यक्तियों को यहाँ पे अभी प्रॉब्लम आ रही है, जो कुछ पेंडिंग है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जैसे इनका अगर हम बात करें एक सदस्य का, तो इनका यहाँ पे अभी डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं दे रहा है, यहाँ पे do ई के वाई सी दे रहा है, यानी इनका जो do E K Y C, E K Y C जो है इनका पेंडिंग है। जब तक ये ई के वाई सी नहीं करते हैं तो इनका जो है कि कार्ड यहाँ पे कंप्लीट यहाँ पे नहीं होगा, यानी अप्रूव्ड अभी नहीं हुआ है इनका, अभी आइडेंटिफाइड यानी अभी इनका वेरिफिकेशन होगा ई के वाई सी के माध्यम से, फिर इनका जो है कि अप्रूव्ड होगा Ayushman card के लिए। तो इसको आपको करना कैसे है, तो देखिए जैसे ही आप डू ई के वाई सी पे क्लिक करेंगे जैसे ही आप do ई के वाई सी पे क्लिक कर दिए तो यहाँ पे कुछ सर्च लेगा और उसके बाद जो है कि आपको यहाँ पे ऑथेंटिकेशन देगा, यानी किसके माध्यम से आप ई के वाई सी करना चाहते हैं, आधार ओ टी पी के माध्यम से या फिंगरप्रिंट के माध्यम से या आइरिस स्कैन के माध्यम से या फेस ऑथेंटिकेशन के माध्यम से। तो यहाँ पे सबसे बेस्ट है आपका आधार ओ टी पी, क्योंकि आपके पास न तो यहाँ पे अवेलेबल होगा फिंगरप्रिंट ना ही आइरिस वाले। फेस ऑथेंटिकेशन से भी हो सकता है यदि आप स्वयं के लिए यहाँ पे अप्लाई कर रहे हो तब। अगर कोई फैमिली मेम्बर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, हो सकता है कि वो आपके पास ना हो, उस स्थिति में जो है कि आप आधार ओटीपी से करेंगे। लेकिन ध्यान रहे जो आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी जाएगा, जिसी के माध्यम से वेरिफिकेशन होगा, तब जाके आपका ई के वाई सी कंप्लीट होगा। चलिए आपको हम दिखा देते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे आधार ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो नीचे यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन शो हो रहा होगा। जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे डिक्लेरेशन है जिसको आपको पढ़ लेनी है। उसके बाद नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे यस I accept पे क्लिक करेंगे, टिक करेंगे बॉक्स में और उसके बाद यहाँ पे अलाउ करेंगे तो आपकी जो है कि यहाँ पे एक नया जो पेज है वो यहाँ पे ओपन होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे। और नीचे यहाँ पे जो है कि आपका जो भी मोबाइल नंबर लिंक है, जैसे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मोबाइल नंबर जो लिंक है उसका चार अंकों का जो है कि ओटीपी जो है कि उस नंबर पे चल गया होगा, जो अभी लास्ट के चार अंक यहाँ पे शो हो रहे हैं। और यहीं पे जो है कि आपको यहाँ पे इस मोबाइल नंबर पे आपके ओटीपी सेंड कर दिया गया है। और ये आधार ओटीपी है। आपको बता दें कि यहाँ पे एक जो है कि आधार ओटीपी जो आपके मोबाइल नंबर पे सेंड किया होगा, वहाँ पे जो है कि आपको चार अंकों का ओटीपी यहाँ दर्ज करना है। और यहाँ दर्ज करने के बाद जो है कि नीचे एक यहाँ पे इंटर मोबाइल ओटीपी, यानी अभी जो आपका मोबाइल ओटीपी है उस पर जिस मोबाइल मोबाइल से आप जो है कि यहाँ पे एंटर कर रहे हैं ये ई के वाई सी, उसी मोबाइल नंबर पे जाएगा। इसमें आपका स्वयं का ही मोबाइल नंबर लग जाएगा, किसी दूसरे का भी लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद यहाँ पे जैसे ही वेरीफाई आप करेंगे उसके बाद इनका जो है कि बायोडाटा पूरा ओपन होगा, इनका नाम, एड्रेस, माता पिता का नाम, इनका डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ पे ई के वाई सी इनका कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद इनका जो कार्ड है जो पेंडिंग था वो अप्रूव्ड हो जाएगा और एक से दो दिनों में आप जो है कि उस कार्ड को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये रहा प्रोसीजर पूरी जो है कि उन उपभोक्ताओं के लिए, उन लाभार्थियों के लिए जो Ayushman card तो यहाँ पे अप्लाई कर चुके थे, लेकिन यहाँ पे जो है कि उनका जो Ayushman card था किसी कारण की वजह से यहाँ पे जो है कि पेंडिंग हो गया था, चाहे ई के वाई सी की वजह से हो, चाहे उनका ऑथेंटिकेशन है वो यहाँ पे नहीं लग पाया हो सही से, यहाँ पे अप्रूव्ड नहीं हो पाया हो, इस वजह से उनका जो पेंडिंग है। लेकिन जिन अब उपभोक्ताओं का यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है, अभी तक उनको अप्लाई कर चुके हैं लेकिन उनको अभी तक नहीं मिल पाया है, तो वो इस तरीके से अपना जो मोबाइल में जो है कि अपना Ayushman card देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि पूरी जो बातें हैं वो आपको समझ में आ गई होगी, लेकिन अभी तक भी आपकी कोई डाउट्स है तो वीडियो के कमेंट में आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा ताकि आगे से जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।